दोस्तों, yes bank की बात करें तो स्टॉक के अंदर आज गिरावट देखने को मिल रही है और इसके पीछे सबसे बड़ी वजह है यहाँ पे yes bank ने एक बड़ा फैसला किया है। yes bank अपने 500 एम्प्लॉयज़ को नौकरी से निकालने जा रहे हैं। क्या है पूरा ये मामला और क्यों ऐसा डिसीजन लिया जा रहा है, उसको समझने की कोशिश करेंगे। इससे yes bank की सेहत में क्या फ़र्क पड़ेगा उसको भी समझने की कोशिश करेंगे। दूसरी तरफ yes bank की कल बोर्ड मीटिंग हो चुकी है और इसके अंदर एजीएम की डेट का ऐलान कर दिया गया है। आने वाले समय में जो फैसले होंगे उसको लेकर भी कल जानकारी दी गई है। इसके अलावा यहाँ पे क्वार्टर फोर की तैयारी हो चुकी है। अब क्वार्टर फोर खत्म हो चुका है तो क्वार्टर वन भी जल्द ही हमारे सामने आएगा। एक जुलाई के बाद आप देखें तो यहाँ पे अब ट्रेडिंग विंडो क्लोज होगी SEBI के रूल्स के तहत, क्योंकि क्वार्टर वन यहाँ पे हमारे सामने आने जा रहा है। तो यहाँ पे इन सारी बातों को समझेंगे और जानेंगे क्या yes bank में तेजी आएगी या फिर यहाँ से गिरावट की संभावना बनेगी, क्या इस समय yes bank के स्टॉक में निवेश करना चाहिए। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले yes bank के कारोबार की बात कर ले तो अभी लगभग पौने तीन बजे के आसपास का टाइम है। बाजार क्लोज होने में अभी थोड़ा समय बाकी है। स्टॉक की शुरुआत तो लगभग फ्लैट हुई 24.03 पर, जो क्लोजिंग थी कल की 24.02 के आसपास। इंट्राडे में 24.23 का हाई भी बना, थोड़ी सी तेजी देखने को मिली, लेकिन जैसे खबर निकल कर आई कि yes bank ने अपने एम्प्लॉयज़ को निकालने का फैसला किया है, स्टॉक में गिरावट देखने को मिला और स्टॉक ने 23.78 का लो बनाया। इस समय स्टॉक 23.79 के आसपास, जहाँ पे 0.96% की गिरावट है। अब यहाँ पे इसकी परफॉर्मेंस वैसे देखें तो स्टॉक बहुत समय से कह सकते हैं कि इस पूरे महीने में ही तेईस चौबीस रुपये के आसपास ही ट्रेड करा, इसमें कोई बड़ी तेज़ी न बनी न गिरावट हुई है। अगर आप देखें तो सात तारीख को भी इसकी जो प्राइस थी वो 23 के आसपास थी और आज 26 तारीख को भी इसकी प्राइस 23 के आसपास ही है। अब बीच में ज़रूर ये देख सकते हो कि कभी आपको 24 होता हुआ दिखाई देगा या फिर कभी 23 से थोड़ा नीचे ज़्यादा दिखाई देगा, लेकिन ओवरऑल इसकी जो प्राइस है वो एक जगह पे स्थिर है, यानी अभी फ़िलहाल बड़े ट्रिगर का इंतजार कर रहा है और ऐसे में फिर आने वाले समय इसमें तेज़ी आ सकती है। अब जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है yes bank की, कल देख सकते हो कि बोर्ड मीटिंग हो चुकी है। तो यहाँ पे इस बोर्ड मीटिंग के दौरान यहाँ पे बड़ा फैसला लिया गया, कंपनी अपनी यहाँ पे एजीएम रखने जा रही है और डेट हमारे सामने आ चुकी है। आप देख सकते हो कि 23 अगस्त 2024 को एजीएम होगी कंपनी की और इस एनुअल जनरल मीटिंग के अंदर कुछ बड़े फैसले लिए जाएंगे।
तो yes bank यहाँ पे फंड रेजिंग करने चाहते हैं और इसकी मंजूरी कल मिली है बोर्ड के अंदर, लेकिन अब इसके लिए एजीएम के अंदर इसका फैसला किया जाएगा, शेयर होल्डर की रजामंदी लेनी होगी। तो इसके लिए डेट आ चुकी है। तो फंड रेजिंग होगी, फॉरेन करेंसी के माध्यम से होगी या कन्वर्टेबल डिबेंचर्स बॉन्ड्स के माध्यम से होंगी, किस तरह से क्या तरीका अपना जाएगा वो आने वाले समय पता चलेगा, लेकिन फंड रेजिंग होगी और बोर्ड ने इसकी मंजूरी दे दी है। तो जो एजीएम होगी इसके अंदर इसका फैसला लिया जाएगा। और आप देख सकते हो कि कल जो बोर्ड मीटिंग हुई थी बारह बजकर पैंतीस मिनट पर शुरू हुई थी और शाम को पाँच बजे ये ख़त्म हुई। अब यह जो बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ निकल के आ रही है, yes bank ने अपने 500 एम्प्लॉयज़ को नौकरी से निकाल दिया है और ये जो ले ऑफ किया गया इसके पीछे वजह बताई गई है कॉस्ट कटिंग का। कंपनी अपने खर्च में कटौती करना चाहते हैं और इसीलिए उसने कई सेक्शन में काम करने वाले अपने कर्मचारियों को नौकरी से निकाला है। तो ये एक बहुत बड़ा चौंकाने वाला फैसला किया गया, एक झटके में 500 एम्प्लॉयज़ को ले ऑफ दे दिया गया है, यानी कंपनी से उनको निकाला गया, बैंक ने उनको छुट्टी कर दी है। और ये बताया जा रहा वजन की आने वाले समय खर्च में कटौती के लिए और ऐसे फैसले लिए जाएंगे, हो सकता है कि कुछ और एम्प्लॉयज़ को भी नौकरी से निकाला जाए। तो जिन एम्प्लॉयज़ को yes bank से नौकरी से निकाला गया उनको तीन महीने का उनका जो वेतन है वो साथ में दिया गया है, यानी तीन महीने की सैलरी उनको देकर निकाला है। और दो देख सकते हो कि आने वाले दिनों में छटनी का अगला दौर देखने को मिल सकता है। बैंक की लिस्ट में कई नाम शामिल है। कथित तौर पर yes bank ले ऑफ में कई सेक्शन प्रभावित हुए, इनमें होलसेल से लेके रिटेल यूनिट तक शामिल है। तो बैंक ने जो ये ले ऑफ किया गया इसके पीछे जो वजह बताई है कि रीस्ट्रक्चरिंग प्रोसेस के तहत इसके पीछे कॉस्ट कटिंग का हवाले दिए गए। तो बैंक अब डिजिटल बैंकिंग की तरफ आगे बढ़ रहा है और ऐसे में ज़्यादा से ज़्यादा जो मैन पावर है उसको कम करने की तरफ फोकस रखा जा रहा है। जो काम है वो डिजिटल बैंकिंग के माध्यम से होगा और ऐसे में देखें तो मैन फोर्स की इतनी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सारा का सारा कामकाज जो है वो आप देखो कि आने वाले समय एआई जैसी टेक्नोलॉजी आ चुकी है, उसका इस्तेमाल होगा। और ऑलरेडी yes bank बहुत पहले से डिजिटल टेक्नोलॉजी में सबसे आगे निकल चुकी है, ऐसे में उनको उतने मैन पावर की ज़रूरत नहीं है। और इसी तरह जो एक नया रिस्ट्रक्चरिंग प्रोसेस शुरू किया गया जिसमें ऑपरेशनल खर्च में कटौती करने की शुरुआत की गई है और ऐसे में जिनकी ज़रूरत नहीं है, जो काम ऑलरेडी मशीन कर लेती है, उसके लिए मैन पावर की ज़रूरत नहीं है, उतने एम्प्लॉय धीरे धीरे कम कर रहे हैं, जिससे आने वाले समय खर्च में कटौती होगी बैंक की। तो ये सबसे बड़ा रीज़न है कि डिजिटल बैंकिंग के ऊपर फोकस करने की वजह से उनका जो पूरा कारोबार है, अब देखें तो एक पूरी टेक्नोलॉजी के आधार पर सेट हो गया है। ऐसे में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की ज़रूरत नहीं है और जो ये अब रिस्ट्रक्चरिंग प्रोसेस चल रहा है उसके बारे में ऑपरेशनल खर्चों में कमी लाने में उनको मदद मिलेगी और एक मजबूत भविष्य के लिए तैयार संगठन के बनने के पार जो एक मजबूत वर्कफोर्स तैयार की जाएगी और लोगों को सबसे शानदार और अच्छी बैंकिंग सेवाएं प्रोवाइड करने के लिए yes bank ने फैसला किया। तो इससे दो फायदा होगा, एक तो डिजिटल बैंकिंग की वजह से जो काम काज है बहुत तेज़ी से होगा और वर्कफोर्स कम करने से आवे एम्प्लॉयज़ को कम करने से देखें तो उनको जो उनका जो सैलरी का बर्डन था वो भी कम होगा, जिससे बेनिफिट होगा yes bank को डबल।
ये फैसला लेने के पीछे सबसे बड़ी वजह कि जो एम्प्लॉयज़ की सैलरी में बहुत ज़बरदस्त वृद्धि हुई थी फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार तेईस चौबीस के बीच में देखें तो जो प्राइवेट लेंडर के जो कर्मचारियों का जो खर्च है उसमें बारह परसेंट की वृद्धि देखने को मिली थी, जो करीब देख कि three thousand three hundred thirty three thousand three hundred sixty three crore से बढ़कर three thousand seven hundred seventy four crore तक पहुंच गया। तो एम्प्लॉयज़ का जो खर्च ही ज़्यादा लगातार बढ़ रहा था उसको कम करने की जरूरत थी ताकि आने वाले समय बैंक की सेहत में किसी प्रकार की कोई तकलीफ ना आए। तो ये इसलिए फैसला लिया गया है। तो इसमें देखें तो बैंक की सेहत के लिए तो अच्छा है, लोगों को ज़रूर यहाँ पे रोज़गार छीना गया है, उनको अभी और नई जगह पे अपनी नौकरियाँ तलाशनी होंगी, इस समय ये प्रॉब्लम है, लेकिन बैंक को इससे बेनिफिट होगा, वो सैलरी जो है बचेगी इतने लोगों की। तो yes bank के लिए तो ये फैसला सही कह सकते हैं, लेकिन लोगों के लिए सही नहीं है। अब यहाँ पे एक जो बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है, yes bank ने अपने क्वार्टर वन की तैयारी कर ली है और इसीलिए यहाँ पे देख लो कि yes bank की तरफ से कहा गया है कि उन्होंने ट्रेडिंग विंडो को क्लोज करने का फैसला किया है इनसाइडर Trading के लिए। एक जुलाई से ट्रेडिंग विंडो क्लोज हो जाएगी और वो तभी खुलेगी जब yes bank अपना क्वार्टर वन का रिजल्ट डिक्लेयर कर देगी। तो SEBI का रूल्स है कि एक बार जब रिजल्ट समझ में आ जाता, तैयार हो जाता है और उसका कोई मिसयूज ना कर ले, चाहे वो एम्प्लॉयज हो या फिर प्रमोटर ग्रुप से हो, बोर्ड के मेंबर हो, वो सबको पता होता है कि रिजल्ट के अंदर क्या पॉजिटिव और क्या निगेटिव बात है और इस वजह से उनकी ट्रेडिंग को क्लोज कर दिया जाता है और 48 घंटे के बाद खुलेगी जब रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा, तब तक के लिए उनके लिए ट्रेडिंग विंडो क्लोज है। एक जुलाई से ट्रेडिंग विंडो क्लोज होती हुई दिखाई देगी। अब अब वो इनसाइड Trading नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे प्रमोटर ग्रुप में तो कोई नहीं है, लेकिन यहाँ पे देख सकते हो कि बोर्ड के मेंबर्स हैं, एम्प्लॉयज हैं और जो इसके बड़े निवेशक हैं, जो एफआई के माध्यम से डायरेक्ट जिन्होंने निवेश किया एफडीआई में, उन सबके लिए भी ट्रेडिंग विंडो क्लोज है। अब रिजल्ट की बात कर ले तो काफ़ी बेहतर रिजल्ट हमें देखने को मिले लगातार। सबसे पहले अगर हम बात कर ले इसके रिवेन्यू की तो देख लो कि सितंबर 2023 में 6,711 करोड़ के आसपास था, जो दिसंबर 2023 में बढ़ के 6,985 करोड़ तक पहुंच गया और मार्च 2024 में 7,447 करोड़ तक पहुंच गया। तो लगातार रिवेन्यू बढ़ ही रहा है, ऑपरेशनल रिवेन्यू लगातार हर क्वार्टर में बढ़ रहा है और ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस देखें तो उसमें भी वृद्धि हुई है। देख सकते हो कि सितंबर 2023 में 2,334 करोड़ के आसपास था, जो दिसंबर में 2,347 करोड़ के आसपास रहा और मार्च में काफ़ी बड़ा 2,819 करोड़ के आसपास रहा यहाँ पे एक्सपेंसेस। और इसमें अब कटौती होगी क्योंकि फैसले कुछ और लिए जा रहे हैं जिससे अब ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो 801 करोड़ के आसपास था सितंबर 2023 में, जो दिसंबर में बढ़ के देख सकते हो कि यहाँ पे 864 करोड़ तक पहुंच गया और मार्च में 902 करोड़ तक पहुंच गया। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट हर क्वार्टर में बढ़ रहा है। यहाँ पे अगर हम बात करें नेट प्रॉफिट की तो देख सकते हो कि सितंबर 2023 में करीब 225 करोड़ के आसपास था, जो दिसंबर 2023 में बढ़ के 231 करोड़ तक पहुंचा, लेकिन मार्च में 452 करोड़ का ज़बरदस्त नेट प्रॉफिट में वृद्धि हुई और ये आंकड़े बहुत ज़्यादा उत्साहवर्धक है, जो इशारा कर रहे कि yes bank में तेज़ी आ सकती है।
तो जिस तरह से लगातार फैसले लिए जा रहे हैं वो yes bank की सेहत के लिए तो ठीक है और ऐसे में आने वाले इसकी प्राइस डेफिनेटली बढ़ेगी। तो काफ़ी अच्छा मौका है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए निवेश किया जा सकता है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.